बात करेंगे अब आपके राशियों की कि कल का दिन कैसा जाने की संभावना बनती है, लेकिन उसके पहले कल के दिन की शुरुआत कैसे करें ये जान लेते हैं कल के महा उपाय में। प्रातःकाल कल स्नान करके अपने कंठ पर या अपने माथे पर छोटा सा हल्दी का तिलक लगाएं। ऐसा करने के बाद आप देखेंगे कि पूरे दिन जिस कार्य में आप लगेंगे, जिस कार्य में आपका इन्वॉल्वमेंट होगा, उस कार्य में सफलता मिलती रहेगी। चलिए राशियों के सिलसिले की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं Mesh राशि का हाल। Mesh राशि वालों को जीवन साथी का सहयोग मिलने की संभावना दिख रही है और साथ ही साथ आपके माता-पिता का स्वास्थ्य भी बेहतर होगा। इसके अलावा अचानक धन की प्राप्ति होगी तो दिन आपका बहुत अच्छा बन जाएगा। शुभ रंग गुलाबी और भाग्य होगा 70%। Vrishbh राशि, जीवन साथी का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। धन और उपहार की आपको प्राप्ति होगी और ऐसा लग रहा है कि परिवार में कोई शुभ कार्य, कोई मंगल कार्य होने वाला है। शुभ रंग जिसका इस्तेमाल करेंगे वो होगा नीला और भाग्य होगा 80%। Mithun राशि, धन, सम्मान, उपहार की प्राप्ति होगी। करियर में लाभ होने की संभावना दिख रही है और अगर आप अविवाहित हैं तो आपका विवाह तय हो सकता है। चीजें बहुत तेजी से इंप्रूव कर रही हैं। शुभ रंग भूरा और भाग्य 90%। Kark राशि वालों के रिश्तों में कहीं ना कहीं दिक्कतें आती दिख रही हैं, अपने माता-पिता के साथ, अपने लोगों के साथ, और जो निर्णय आप लेना चाहते हैं उसमें भी दिक्कत दिखाई दे रही है। आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि आपको किस रास्ते पर चलना है, यानी थोड़ी सी मुश्किलें कल के दिन दिख रही हैं। इसे बेहतर करने के लिए कल किसी मंदिर में केले का दान कीजिएगा, भगवान की कृपा से सब कुछ बेहतर होगा। शुभ रंग पीला और भाग्य होगा 60%। Singh राशि वाले अपने जीवन के उस दौर से गुजर रहे हैं जहां करियर में बदलाव की संभावना बन रही है। बदलाव के अलावा आपके परिवार की समस्या में भी सुधार दिख रहा है और अगर आप अविवाहित हैं तो इस समय आपका विवाह तय हो सकता है। शुभ रंग जिसका इस्तेमाल करेंगे वो होगा नारंगी और भाग्य होगा 70%।
कन्या राशि वालों का मान सम्मान लगातार बढ़ेगा। हो सकता है कोई नया वाहन खरीदें, किसी नए वाहन का प्रयोग करें और थोड़ी सी कोशिश करके देखिएगा, कल के दिन आपके तमाम रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। शुभ रंग सफेद होगा और भाग्य होगा 80 प्रतिशत। तुला राशि वालों के लिए आर्थिक पक्ष में सुधार हो रहा है, कारोबार में विस्तार की संभावनाएं बन रही हैं और साथ ही साथ आपके संतान की उन्नति भी हो रही है। शुभ रंग जिसका इस्तेमाल करेंगे वो होगा क्रीम और भाग्य होगा 75 प्रतिशत। Vrischik राशि के लोगों को सावधानी रखनी है, वाहन दुर्घटना ना हो जाए, कार्यक्षेत्र में ऑफिस में कोई विवाद ना हो जाए। छोटा सा हल्दी का तिलक लगा करके निकलिएगा तो दिन भर आपको कार्यों में सफलता मिलती रहेगी। शुभ रंग आपका नीला होगा और भाग्य होगा 55 प्रतिशत। धनु राशि, करियर में सुधार की संभावनाएं लगातार बनी हुई हैं और आपके धन की स्थितियां भी पहले की तुलना में बेहतर हो रही हैं। लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का जो पार्ट है ना, वो कहीं ना कहीं परेशान कर सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर ध्यान देना आवश्यक है। शुभ रंग आपका हरा होगा और भाग्य होगा 70 प्रतिशत। मकर राशि के लोगों की सेहत अच्छी दिखाई दे रही है, धन की दशा में सुधार दिख रहा है, लेकिन दौड़ भाग बहुत ज्यादा है, मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी। शुभ रंग पीला और भाग्य होगा पैंसठ प्रतिशत। Kumbh राशि वालों को अचानक पैसे मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। परिवार में कोई शुभ कार्य भी हो रहा है और किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात भी हो रही है, यानी चीजें बेहतर हैं। शुभ रंग धानी और भाग्य होगा पचहत्तर प्रतिशत। Meen राशि, संतान को लेकर के आपके मन में चिंताएं दिख रही हैं। सेहत आपकी बिगड़ सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और दिन आपका बेहतर हो इसके लिए कल सुबह सुबह केले का दान कर दीजिएगा। शुभ रंग आसमानी और भाग्य होगा साठ प्रतिशत।